नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है मैं विद्या शंकरति वारे हैं राम मंदिर केस को ले करके बहुत ज़्यादा आज कोट में जो है एक तरह से हाई वोल्टेज ड्रामा नक्सा का फारना सभी पक्षों का अपने बात कहने के लिए अड़े राना ज्यादा समय मांगन अब तो लगबकता है हो गया कि ये सुनवाई खतम हो गई है अब कोट को फैसला देना है कोट ने पहले ही ये कह दिया है कि एक महिने का टाइम लिए है हम फैसला लिखने में तीन दिन का टाइम दिया है कि जो कुछ भी आप रिलीफ मांग रहे हैं उसके बाबत आप तो 2010 में हाई कोट ने फैसला दिया था 2.77 एकड जमीन का मसला है जहांपे कि हिंदू पक्ष ये दावा करता है कि ये राम जन भूमी है और जो मुस्लिम पक्ष है वो दावा करता है कि नहीं इस पे उनका हक है जिस पे कि पहले मस्जिद थी तो 2010 में एलाबाद हाई कोट की लखनव बेंच की जो 310 बेंच की उसने फैसला दिया था 2011 में ये मामला सुप्रीम कोट में आया और लगभग 9 साल हो गये हैं और अब जाकर के उस पे सुनवाई पूरी हुई है तो जो 5 जजों की बेंच जिस वो सम्मयदानिक पिट बोल र ये तो पांच जज हुए अलाबा अद्ध हाई कोट ने जिन तीन लोगों के बीच में इस जमीन को बांट दिया था वो बांटा था निर्मोही अखाडा रामलोला विराजमान और सुनी वकवो इन तीनों में बांटा था तो अब सुप्रीम कोट में जब ये मामलाया तो आ हिंदू और मुस्लिम दोनों पक्षों ने किया ख्याता खास और से मुस्लिम पक्ष ने कि जो वहां पर बहास हुई वो मुस्लिम पक्ष करके और इधर से जो बहास हुई जितने भी हिंदू संगठन है वो हिंदू पक्ष की तरफ से कह करके ऐसा किया गया एक ही वकिल ने क इसके अलावा सिया सेंटरल बोड़ भी है और राम जनम भूम फुनरोधार समिती है गोपाल सिंग विसारद है इकबाल अंसारी है एम सिद्धकी है अखिल भारती हिंदू महासभाद दो है तो इसमें एक कमलेश तिवारी द्वाया जो रिपरजेंट किया गया है वो है निश किया डिसायड करना है यह साथ प्रमुख 맞는 आएँ है जिसपे की सॉप्रिम कोड को टाय करना वैसे दिले महिन के रूप में समझें तो सिर्फ एक ही इस विम्री साइड करना है कि यह 2.77 एकर जमीन है जहाँ पर की हिंदू पक्ष कर तोवर आलजीतने भी हैं लोग वो यह कर रहा है कि नहीं इस पर तो मस्जिद थी जिसको कि 1902 में में जब रजश्ति थोड़ दिया गया लिहाज यहाज यहाँ पर मस्जिद बनने चाहिए एक ही मुद्दा है एक कर रहा है कि हमारा है दूसरा कर रहा है । अब ऐसे पोड की कि एसके तो सेवतान से हमें सेमीर हैं लिहाजा मलिकाना हथ हमारा स्टूनी वकबोड कर रहे कि मस्जिद चार सो साल से थी ब्रृटिश ग्रांट भी देते थें अंग्रेज ने कवल पूजा का हग दिया था यानि कि हिंदू पक्ष का पक्ष कम्जोर है था हाई कोट ने इस पर कहा जश्टिस धरमबीर सर्मा ने कहा कि राम लाला विराजमान का पूरी जमीन पर हग स्विकार किया अन्य दो जजो यानि कि जो हाई कोट की लखनोपीर थे उसमें तीन जज़त हुआ था एक ने पूरे पर हिंदू पक्ष का हक माना और दो ने माना तीन में बाणठा था अब दूसरा ही इसलू है जमीन पर कौन का भी हिंदू पक्ष उनी सचोंतिस के बाद इस सर्फर मुसलमानों ने नमाज बंद कर देती हैं हिंदू पक्ष का तर्थ है लेकिन से शिवेट की भूमिका में यहीं पुजारी की भूमिका मुसलिम पक्षकार हमसे जबरन हमें नमाज से जबरन रोका गया उनीस से चोंतिस के बाद निमीत नमाज बंद हो गई गवावर ने पुष्टी किये कि जब नमाज की कोशिस की तो जिल में डाल दिया भले नमाज सान मुसलिम पक्षकार बंबे समय से जमीन पर काड़ी रहे इसले रामल्bn अला बिर्याजमान के साथ उन्हें जमीन का एक-एक हिस्टा दिया जाए तो ये उसमें हाई कोड का फैसला रहा अब एसाई रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि विबादी सथल पे खुदाई के बाद एसाई ने असपर्ष का है कि वहां मिले और सेस और ठंबे किसी मंदिर के हैं यानि वहां पहले मंदिर था कि वहां में ये खुदाई के समय एक मंत्री के सारे पर काम कर रही थी कई ऐसे मस्जिदें जिन पर फुल पत्तिय बनी है विबादे अस्थल पर मिले औसेस इदगाह के तो हो सकते हैं मगर मंदिर के लिए अब हाई कोट ने क्या कहा कि जस्टीस अगरवाल और जस्टीस सर्मा ने एसाई की रिपोर्ट स्विकार की थी उन्होंने कहा था कि रिपोर्ट के तथ्यों को नकारा नहीं जा सकता जबकि जस्टीस एसिव खान ने एसाई की रिपोर्ट को स्विकार नहीं किया अब मस्जिद की पहचान कैसे हो तो हिंदू पक्षकाराय कुरान के असार मस्ज मुझीट की दिवारों पर मानो चितोर संग्रचना नहीं बनाई जाने चाहिए यह तर्क भी गलत है कि आसपास कब्रहों तो नमाज अदा नहीं कि जा सकती हाइक ने इस पर क्या कहा हाइक के जश्टिस अग्रवाल और जशीश सर्मा ने कहा कि मौजूदा तथ्यों के अधार पर विबादित धांचे को मस्जीद नहीं कह सकते, जश्टिस खान ने इस मुद्दे पर कुछ नहीं कहा था, मौसाद गया था, अब राम का सही जन्मस्थान कौन सा, इस पर क्या हिंदू पक्ष का रहा है, क्या मुस्लिम पक्ष का रहा है, और हाई कोट ने क्या कहा, इन ही हिंदू पर सुप्रिम कोट को भी फैसला देना है, तो हिंदू पक्ष ने कहा कि मस्जीद के केंद्री गुंबद के नीचे वाला अस्थानी भगवान राम का सही जन्मस्थान है, मुस्लिम पक्ष का रहा है कि जो ये दावा कर रहे हैं, वो इस्तथ्य पर अधारित है कि प कुछ लोग राम चबूत्रा को भगवान का जन्मस्थान बताते हैं, तो ये दावा कैसे साही हो सकता है, यानि कि वो ये कह रहा है कि ये जरूरी नहीं कि यहीं पर पैदा हुए हो, बगल वाला भी इसी नाम से जाना जाता है, हाई कोट ने इस पर फैसला दिया कि जश्ट जवाल ये उठता है, ये थोड़ी दर के लिए मान लेते हैं कि मंदिर ये नहीं है, तो मंदिर की जगा मस्जित कैसे, तो फिर हिंदू पक्षकार कर रहा है कि बाबरी मस्जित निर्मान के लिए मंदिर मुगल सासक बाबर ने तुड़वाया था, या और अंजेब ने इस मंदिर की रिपोर्ट से कही जा रहा है, तो ये रहा हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष और फिर हाई कोर्ट का फैसला, एक चीज देखने में आ रहा है कि ज्यादा तर बिंदू पे जो जस्टिस अक्रवाल है और जस्टिस सर्मा है, वो सहमत होते हैं, और जस्टिस खान है, उनकी या तो अलग राय रह रही है, या वो मौन साथ जा रहा है, अब एक इसमें और महत्त पूर्ण इस हुए कि क्या नियाइक ब्यक्ति है या नहीं, तो हिंदू पक्ष का रहा है कि राम और उनकी जन भूम आस्था का केंद्र है, लोग इसे या देवता नियाइक ब्यक्ति हो सकते हैं, तो कारा हिंदू पक्ष के हाँ बिलकुल हो सकते हैं, मुस्लिम पक्ष कारा कि विबादित जगह को नियाइक ब्यक्ति नहीं माना जा सकता, कोट ऐसा करता है तो फिर मस्जिद भी नियाइक ब्यक्ति है, यानि कि आप यदि उनक में से ज्यादा तर बिंदूओं पे जश्टिस अग्रवाल, जश्टिस उधिर अग्रवाल और जश्टिस धर्म बिर्शरमा एक राय के थे और एसी खान जो है वो अलग राय के थे बारा, तीन भागों में, चुकि उसमें हाई कोट और सुप्रीम कोट में भी बना हुआ सिस्टम कि जब भी ऐसे मतभेद हो आपस में किसी इसू को ले करके तो जज अपना अलग हैसला दे सकते हैं तो कुल मिलाजवा करके इसमें तीन भागों में बांट दिया गया हाई कोट से और अब इन ही साथ बिंदूओं पे मतलब यह साथ प्रमुक बिंदूओं बिंदू तो ना जाने कितने उठाये गए हैं सुप्रीम कोट को तै करना है कि रामलला विराजमान, निर्मोही अख़ाडा और सुन्नी वक्त बोर्ड में से किसका हक बनता है किसके पक्ष में ज्यादा एविडेन्स है कौन अपनी बात को सावित कर पाया और नहीं कर पाया ये सुप्रीम कोड को टाय करना है। तो ये है पुरा राम मंदिरी केस कैसे बिबात सुरह हुआ, कैसे हाई कोड में फैसला हुआ और कैसे अब किन मिंदों पे सुप्रीम कोड को फैसला करना है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देख पी रही है हमारा डिजिटल चैनल इनकाबर इनकाबर चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें